हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शेक बिलाल और आप देख रहे हैं ग्यान डिस्टुबटर चैनल दोस्तों पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि राशन कार्ड की डिटेल कैसे देखते हैं आज हम इस वीडियो में यह सिखेंगे कि एक और तरीके से राशन कार्ड की डिटेल कैसे देखते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आजाता हूँ गूगल पर वहां मैं टाइप करता हूँ महाफुड और इंटर दबाता हूँ यहाँ पर पैदा जो लिंक आ रहा है इसमें मैं किलिक करता हूँ ठीक है और मैं पहुँच गया महाफुड.gov.in website पर ठीक है मैं यहाँ पर अपने इसाफ से बहाशा स्लेक करता हूँ आप अपने साब से कीज़ेगा इंगलिश अब आजाएगे ओनलाइन सर्विसेस पर ओनलाइन सर्विसेस में जो लास्ट ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको ओनलाइन आजसी मैंडिजमें सिस्टम यह जो लास्ट कल जो लिंक है इस पर किलिक कीज़े इसको किलिक करते ही आप एक नया टैब ओपन होगा rcmsmahafood.gorman.in यह वेबसाइट ओपन हो जाएगी एक नया टैब ओपन होगा ठीक है यहाँ पर आपको चार ओप्शन नज़र आ रहे हैं ठीक है यह जो राशन कार का ओप्शन है इसको मैं जो सलेक करता हूँ तो इसके सब ओप्शन मुझे चार नज़र आते हैं तो मैं सबसे लास्ट वाला ओप्शन पर जा कर उसको किलिक करता हूँ यह मैंने किलिक कर दिया अब यहाँ पर जो है capture दिया गया है तो मैं capture एंटर कर देता हूँ यह capture website में login करने के लिए यानि इस capture को भरके हम चलो इसको verify कर देता हूँ देखें आप यहाँ पर देख रहे हैं यह logout शो कर रहा है इसका मतलब हम login हो चुके है ठीक है यहाँ पर राशन कार्ट नमबर माग रहा है तो मैं अपना दालता हूँ आप अपना डालिएगा ठीक है यह मैंने अपना राशन कार्ट डंबर डाल दिया और मैं view record इस बटन पर मैं click करता हूँ loading हो रहा है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसने राशन कार्ट के details दिखा दी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि और से दो फाइल बता रहा है यह दो पेज बता रहा है ऐक यहाँ पर इसके बाद में तो यह जो पहला पेज है इसके अदर राशन कार्ट का detail दिया गया है और दूसरे पैज में member की detail दी गया है इसको OK कर देता हूँ तो इस तरह से हम राशन कार्ड की डेटिल देख सकते हैं यह एक दूसरा तरीका है दोस्तों जो मैंने आपको बताया है अगर आपको यह वीडियो पसन आए तो इसे लाइक करें शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताके जो भी इस चैवल पे वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिशन आप तक पहुँचें और सब्सक्राइब करना ना भोलें थैंक यू सो मच